Guys and welcome to ThinkNext Technology Private Limited. Today we are going to learn about how to post the journal entries in Tally Prime. Tally Prime में journal entries कैसे पोस्ट करना होता है after creating the company, after creating the ledger. तो इसमें आपने जब journal entries पोस्ट करनी है डिफरेंट डिफरेंट वाउचर्स में, जिनको हम sales, purchase, receipts, payment, contra, journal इन नाम से जानते हैं, उनको आपने वाउचर्स पे जाके यूज़ करना है। तो स्टेप नंबर वन है आपका, टॉपिक का नेम है how to post the journal entries. ठीक है, आज का टॉपिक है how to post the journal entries. So step number one, आपने जाना है वाउचर्स पे। ठीक है, यहाँ पे वाउचर्स पे जाना है सबसे पहले आपने। वाउचर्स पे जाने के बाद आपको यहाँ पे राइट साइड पे वो कमांड्स दिख जाएंगी जो हम टर्न बाय टर्न यूज़ करने वाले हैं। परचेज यूज़ करना है, सेल यूज़ करना है, जर्नल, रिसीट्स, पेमेंट, कॉन्ट्रा। ठीक है, but turn by turn use करना है। आज हम यूज़ करेंगे परचेज वाउचर का काम कैसे रन किया जाता है। तो परचेज वाउचर को ओपन करने की शॉर्टकट की बिल्कुल सामने लिखी है, that is F nine. आप अपने फंक्शन कीज में से एफ नाइन को प्रेस करोगे, सिंपल। एफ नाइन को प्रेस करने पर आपके सामने कुछ इस तरह से स्क्रीन आएगी, राइट। इस स्क्रीन में आपको जर्नल एंट्री पोस्ट करनी है जो कि डेबिट और क्रेडिट की फॉर्म में होती है। ठीक है, लेकिन आपको स्क्रीन में कहीं पर भी डेबिट क्रेडिट वर्ड नहीं दिख रहा होगा, राइट, क्योंकि ये जो सॉफ्टवेयर है, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये अलग-अलग लेवल्स पे काम करता है। छोटे लेवल से लेकर एम एन सीज लेवल का काम हैंडल करता है। अब उसको नहीं पता कि आप कौन से लेवल का काम यहाँ पे पोस्ट करना चाहते हो। हमें फर्स्ट लेवल यहाँ पे चाहिए, बुक कीपिंग का लेवल चाहिए, यानी मुझे इसे चेंज करना है। वाउचर मेरा बिल्कुल ठीक है, परचेज वाउचर मेरा बिल्कुल ठीक है, लेकिन अंदर वाली चीज़ मुझे चेंज करनी पड़ेगी अकॉर्डिंग टू my situation. उसके लिए मैं इसका मोड चेंज करूँगी। How to change the mode, इसी स्क्रीन पे आपको कंट्रोल एच की कमांड देनी है। कंट्रोल एच, ठीक है। कंट्रोल एच प्रेस करने पर कुछ इस तरह से ऑप्शन आते हैं। आपने यहाँ से लेना है एज वाउचर। एज वाउचर का यूज होता है जर्नल एंट्री पोस्ट करने के लिए, फर्स्ट लेवल के लिए। ठीक है, सेलेक्ट करना है एज वाउचर। अब स्क्रीन हमारे अकॉर्डिंग आ रही है, डेबिट क्रेडिट आ रहा है, परचेज वाउचर आ रहा है। अब मैं यहाँ पे अपनी जर्नल एंट्री पोस्ट कर सकती हूँ। तो आपके पास ऑलरेडी जर्नल एंट्रीज पड़ी हुई हैं। कोई भी जर्नल एंट्री बताइए ज़रा मुझे अपने पास से।
सो, हमारे पास एंट्री है purchase account debit to cash account, simple C entry है, ठीक है। अब वो एंट्री मुझे यहाँ पोस्ट करनी है। पोस्टिंग के टाइम पे टैली सॉफ्टवेयर में केयरफुली ये देखना है कि पहले सॉफ्टवेयर आपसे क्या-क्या कमांड मांग रहा है। फटाफट काम पोस्ट करने की तरफ नहीं जाना, उसकी जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करना है, देन फिर आगे की तरफ जाना है। तो पढ़ते जाना क्या-क्या चीज़ मांग रहा है। सबसे पहले वो मांग रहा है supplier invoice number. Supplier invoice number आपने कोई भी डाल देना अभी, क्योंकि हम एजुकेशन मोड में सीख रहे हैं, इसे ब्लैंक नहीं छोड़ना कभी भी। इसको ब्लैंक छोड़ने की अगर हैबिट पड़ गई ना हमें, ओरिजिनली मार्केट में क्या होता है, ये नंबर जो है ये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हर सेलर को देता है। ये आईटी डिपार्टमेंट के अंदर नंबर सबमिट होते हैं, जो स्लिप्स होती है ना उनके नंबर उनके पास होते हैं कि आपने कितनी स्लिप्स यूज़ की है during the financial period, during the week, during the month, ठीक है। फिलहाल यहाँ मैं एक फेक नंबर डाल रही हूँ, मान लेते हैं कि ये वाला नंबर मिला हुआ है P zero zero one something. Type any number, कोई भी नंबर टाइप करो, बस डालना है। और जो भी नंबर टाइप करोगे वो दूसरे के साथ मैच नहीं होना चाहिए, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग रेफरेंस नंबर जाते हैं, ठीक है। एंटर कर देना है। डेट अभी हम चेंज नहीं कर रहे हैं, डेट चेंज करने का प्रोसेस मैं आपको बाद में बताऊंगी, पहले एंट्री पोस्टिंग की तरफ फोकस करते हैं। तो डेट बस एक तरफ नज़र आपने रखना है कि ये डेट और राइट साइड की जो डेट है वो सेम होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वहाँ पे लिखा हुआ है दो अप्रैल और यहाँ लिखा हुआ है तीन अप्रैल या पाँच अप्रैल समथिंग, ये दोनों अलग-अलग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। वो वाली डेट होती है सॉफ्टवेयर की डेट, ये वाली डेट होती है स्लिप की डेट। तो सॉफ्टवेयर में जिस दिन एंट्री पास कर रहे हो स्लिप में भी वही वाली डेट होनी चाहिए। ऐसा ना हो दोनों मिसमैच हो जाए, आपका डाटा ख़राब हो जाएगा। कल को चेकिंग हो गई तो पर्ची में तो कुछ और लिखा होगा, स्लिप में कुछ और होगा और सॉफ्टवेयर में कुछ और चल रहा होगा, वो बोलेंगे कि आपने मिसमैच काम किया हुआ है, ठीक है। तो भी मैच करके चलना है एंड एंटर प्रेस कर देना। एंटर प्रेस करते ही साइड में वो सबसे पहले आपके बनी हुई लेजर्स ओपन कर देगा। क्योंकि मैंने थोड़ी लेजर्स बनाई हैं तो वो थोड़े ही नाम दे रहा है। आपने सारी बना ली हुई हैं, thirty forty fifty something ledgers बनाई हैं, वो सारी लिस्ट यहाँ पे आएगी। बट बी केयरफुल, वो कौन सी साइड पहले मांग रहा है, क्रेडिट साइड मांग रहा है, डेबिट साइड नहीं मांग रहा है, ठीक है। तो क्रेडिट साइड में हमारा क्या है, कैश अकाउंट, राइट। तो कैश तो पहले से मौजूद होता है, मुझे बनाने की ज़रूरत नहीं है, नाम भी दे रहा है, इसको एंटर कर दो। एंटर करने के बाद ये कोई भी अगर स्लिप ऑन करता है, आपने वहाँ फिलहाल कुछ नहीं पंच करना। इन स्लिप्स का काम बिलिंग में होता है, बिल्स में चाहिए होते हैं, ये जर्नल एंट्री में नहीं चाहिए। एंटर एंटर कर दो और स्किप कर दो इस स्क्रीन को, ठीक है। यहाँ कुछ फिल नहीं करना, जस्ट प्रेस एंटर। एड्रेसेस की शीट आई है, एड्रेसेस वगैरह भी पंच नहीं करना है, अपनी कंपनी का हमने पंच किया हुआ है। तो कैश का अमाउंट कितना है, फाइव थाउजेंड, तो यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं फाइव थाउजेंड, ठीक है, एंटर। एंटर करने पर सॉफ्टवेयर वार्निंग भी देता है कई बार। ये वार्निंग आपके ओरिजिनल सॉफ्टवेयर में नहीं आनी चाहिए, यहाँ आएगी बिकॉज हमने एक फेक कंपनी बनाई है एंड यहाँ पे अभी सीधे परचेजिंग पर चले गए हैं, कोई कैपिटल वगैरह इन्वेस्ट नहीं किया अभी। तो वो बोल रहा है कि आपकी कंपनी के पास पैसे नहीं हैं, क्या मैं आगे चला जाऊँ? तो एंटर की कमांड दे दो, वो आगे स्मूथली चला जाएगा। वार्निंग देना उसका काम है कि अलर्ट हो जाओ, पैसे नहीं है आपके पास। फिर भी अगर गो थ्रू करना चाहते हो तो एंटर मार दो। तो हाँ मैंने रन करना है इसको, एंटर कर दो। डेबिट साइड ऑटोमेटिकली ले आएगा एंड परचेज अकाउंट आ रहा है बाय डिफॉल्ट, ठीक है, इसको एंटर कर दो। आपकी एंट्री पास हो गई, purchase account debit to cash account, ठीक है, इसको एंटर कर दो। अगर आपको नरेशन टाइप करनी है आप नरेशन टाइप कर सकते हो, अगर आपको नरेशन स्किप करना है अभी के लिए आप स्किप भी कर सकते हो, चॉइस आपकी है। जैसे नरेशन यहाँ पे क्या बनेगी, being goods purchased by cash, simple सी बनेगी। और इसको सेव कर दो, एंटर कर दो, एक्सेप्ट की कमांड ले आया है, एंटर कर दो या वाई प्रेस कर दो, आपकी फर्स्ट एंट्री पास हो गई। सेव होने के बाद आपके नंबर्स यहाँ पे चेंज होने स्टार्ट हो जाएंगे। दैट मीन्स पहला वाउचर सेव हो गया परचेज का, ठीक है। कोई प्रॉब्लम आई हो यहाँ पे? ओके ओके बच्चे, after posting the journal entries in the purchase voucher आपने उसको चेक कहाँ पे करना है, ठीक है, क्योंकि चेकिंग मेन है, काम तो हो जाता है। चेकिंग करने के लिए मैंने आपको थ्योरी सेशन में बताया था कि आपकी रिपोर्ट्स रेडी कर रहा है वो। अभी जस्ट हमने परचेज वाउचर में एंट्री डाली है, जस्ट अभी अभी डाली है विद इन फाइव मिनट्स। तो आप पहले मेन स्क्रीन पर आओ, नीचे यहाँ पे इसके रिपोर्टिंग का सिस्टम होता है, ये सारा रिपोर्ट्स का है, काम सिर्फ यहाँ तक होता है, वाउचर तक होता है इसका, ठीक है। तो सबसे पहले हमने डे बुक चेक करनी होती है, डेली ट्रांजैक्शंस जो हो रही हैं। डे बुक का दूसरा नाम है जर्नल बुक या फर्स्ट हैंड बुक, राइट, जो हम मैनुअली फर्स्ट स्टेप करते हैं। तो ये इसने खुद बनाई है, मैंने नहीं बनाई है। डे बुक पर गए, एंटर प्रेस किया, फर्स्ट अप्रैल को जितना काम किया होगा सारा आ जाएगा, क्योंकि मैंने एक ही एंट्री पास की थी, उसने मेरे को एक एंट्री शो कर दी। आपने जितनी एंट्री पास की होगी वो सारी शो करेगा, but according to particular date. एक अप्रैल का देखना है, एक अप्रैल का दिखा देगा, दो अप्रैल का देखना है, डेट चेंज करके दो अप्रैल का भी दिखा देगा। वह मैं आपको आगे बताती हूँ कि कैसे चेंज किया जाता है। अब इसमें अगर अंदर की डिटेल्स आपको बाहर देखनी है, अगर आप चाहते हो कि मुझे अंदर वाला काम बाहर भी थोड़ा सा रिफ्लेक्ट हो जाए, उसके लिए ऑल्ट एफ वन की कमांड दी जाती है डिटेल्स लाने के लिए। ऑल्ट एफ वन जब प्रेस करोगे आपको ये डेबिट क्रेडिट वाला डाटा बाहर निकाल कर थोड़ा सा देगा, सारा नहीं देगा, थोड़ा सा दे देगा। अगर आप इसको एंटर प्रेस करते हो, आपकी जो स्लिप है वो सारी सामने आ जाएगी।
यहाँ से स्लिप प्रिंटिंग के लिए भी जा सकती है, यहाँ से स्लिप चेंजेस के लिए भी जा सकती है। कोई चीज़ चेंज करना है या चेक करना है यहाँ से कर सकते हो, ऑल्टर करना है, डिलीट करना है, कैंसिल करना है, सब आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ये चीज़ पता चल गई, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक? ठीक है। इसी के साथ आपकी बैलेंस शीट भी वो बना रहा है साथ में, मुझे कुछ नहीं करना है। बैलेंस शीट भी बना दी होगी, अभी तो नुकसान ही हो रहा होगा, ऑब्वियसली परचेज ही किया है, कोई सेल नहीं किया, कोई इन्वेस्टमेंट्स नहीं की, तो उसने पहले ही बोल दिया करंट एसेट्स वगैरह ही आए हैं, क्योंकि मैंने कोई परचेज किया था सामान, उसने बोला करंट एसेट खरीदे हैं आपने पाँच हज़ार के, बना रहा है ऑटोमेटिकली, मुझे कुछ नहीं करना। रेशियो एनालिसिस, रजिस्ट्रेशन सब वो करता है। रिपोर्टिंग भी मैं आपको बताऊंगी कैसे देखी जाती है, कैसे एडजस्ट की जाती है। यहाँ तक कोई डाउट आया हो? इसी तरह अब आपने अगला वाउचर यूज़ करना है, दैट इज सेल वाउचर, ठीक है। सेल वाउचर कहाँ पे होगा? आपके वाउचर्स के अंदर ही सेल वाउचर F8 command के अंदर होता है, ठीक है। आप F8 पर जाओगे एंड सेल वाउचर को ओपन कर लेना, ठीक है। सेल वाउचर ओपन हुआ, बट ये भी डेबिट क्रेडिट में नहीं आ रहा है, डेबिट क्रेडिट के फॉर्मेट में नहीं आ रहा है। अगेन मैं यहाँ पे भी इसका मोड चेंज करूंगी, ये यहाँ पे यूज़ नहीं होता, ये आपकी इनवॉइसिंग लेवल का फॉर्मेट है, अभी नहीं आएगा। ये जैसे लेवल अप होगा तब मैं बताऊंगी आपको, अभी बताऊंगी कंफ्यूज हो जाओगे आप, इसका यूज़ नहीं, सारे यूज़ करते हैं लेवल। एक वाउचर का मल्टीपर्पस काम होता है टैली के अंदर, ऐसा नहीं है कि ये फिक्स्ड है कि इसमें यही होगा बस, नो, इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी चीज़ों में काम हो रहा है, गुड्स में डील हो रहा है, सर्विस में डील हो रहा है, जर्नल एंट्री में डील हो रहा है, कर तो सेल परचेज ही रहे हैं ना, आ जाके काम तो वही चल रहा है, बेसिक चल रहा है, बट चेंजेस कैसे लाना और सॉफ्टवेयर में कैसे लाना है वो हमने देखना है यहाँ पे, ठीक है। फ्यूचर में इसका यूज़ करेंगे हम, फिलहाल नहीं, तो इसका मोड चेंज कर देते हैं by pressing the control H. Control H press किया, अगेन मुझे एज वाउचर लेना है, एज वाउचर को पिक करने पर यहाँ पे डेबिट क्रेडिट एक्टिवेट हो जाएगा। अब सेल्स में कुछ चीज़ें वो नहीं पूछ रहा है, कोई सप्लायर इनवॉइस नंबर नहीं पूछ रहा है, क्योंकि हम सेलर हैं अभी इस टाइम पे, सेलर हम हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो डेबिट साइड पहले पूछ रहा है, जैसी जर्नल एंट्री आपने मैनुअली रिकॉर्ड की हुई है आपने एज इट इज़ यहाँ पे पोस्ट करनी होती है। फॉर एग्जांपल सिंपल एंट्री है कोई, cash account debit to sale account, simple C entry है, तो एंट्री सीधी ही जाएगी यहाँ पे। कैश है, कैश अकाउंट डेबिट, इस वाउचर का कोई काम नहीं है, स्लिप का कोई काम नहीं है। यहाँ पे अमाउंट पंच कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल ट्वेल्व थाउजेंड का था, Enter. And credit side में सेल्स चाहिए, सेल्स की लेजर बना रखी है एंड एंटर। ठीक है, अगर आपको नरेशन लिखना है आप नरेशन लिख सकते हो, नहीं लिखना है कोई प्रॉब्लम नहीं है। नरेशन इंपॉर्टेंट कहाँ होती है? उस कंपनी में जहाँ पे सीए चेकिंग के लिए आता है। ऑडिटिंग का काम जिस कंपनी में चलता है वहाँ पे नरेशन का काम चलता है। जहाँ ऑडिटिंग नहीं करवाई जा रही है, सीए के अंडर से काम रन नहीं हो रहा है, वहाँ पे नरेशन की रिक्वायरमेंट ख़त्म हो जाती है। ठीक है, नरेशन जहाँ पे ऑडिटिंग चलती है वहाँ होता है, अदरवाइज नहीं। सिंपल कंपनी, सिंपल शोरूम्स में नहीं होता है। बड़े बड़े ब्रांड्स, बड़ी बड़ी कंपनी जहाँ ऑडिटर्स बुलाए जाते हैं, इंस्पेक्टर्स बुलाए जाते हैं, वहाँ वो बोलते हैं नरेशन लिख कर रखो। ये नरेशन प्रिंट भी करवाने पड़ते हैं, ये नरेशन उनको चेक भी करवाने पड़ते हैं, क्योंकि उनके पास इतना एक्सपीरियंस होता है कि वो आपकी नरेशन पढ़ के बता देंगे कि एरर कहाँ की है, एंट्री नहीं देखेंगे आपकी, जस्ट रीड करेंगे वो क्या लिखा है बच्चे ने। ठीक है, तो नरेशन वहाँ इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज आप छोड़ भी सकते हो। एंड नरेशन नरेट ऐसे करना है कि ऊपर का काम पता चल जाए, ऐसा ना हो कि नरेशन इतनी कॉम्प्लिकेटेड लिख दो कि तीसरे बंदे को समझ ही ना आया आपने लिखा क्या हुआ है। सिंपल लैंग्वेज में लिखना है, कन्वे करना है मैंने काम क्या किया हुआ है। कई बार आपके जाने के बाद ऑनर भी चेक करने बैठ सकता है, उसे तो जर्नल एंट्री का पैटर्न नहीं पता ना, तो आप नीचे लिख के रख सकते हो उसके लिए कि मैंने ये काम किया था, आज ये हुआ हुआ। ठीक है, तो फिर ऑन क्रेडिट आता है, ऑन क्रेडिट आता है। ठीक है, तो ये भी सेव हो गया। ये सारा आपको डे बुक में रिफ्लेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। डे बुक क्योंकि मिक्सअप के साथ चलती है ना, जर्नल बुक जो होती है हमारी, तो उसमें सेल परचेज सारा आएगा, लेकिन सेल वाला डाटा सेल वाले वाउचर में ही दिखाएगा, परचेज वाला डाटा परचेज वाउचर में ही दिखाएगा। होगा एक ही जगह पे, बट होगा अलग-अलग वाउचर के अंदर। क्लियर है ये चीज़? ठीक है। After saving the entries in sale voucher, sale voucher में एंट्री पास करने के बाद अब आपने कौन सा वाउचर यूज़ करना है? Payment voucher. Payment voucher F5 command से ओपन होगा आपका। ठीक है, तो F5 से आपने पेमेंट वाउचर को ओपन कर लेना है। ठीक है, पेमेंट वाउचर में एक्सपेंसेस वाली एंट्रीज जाएंगी। जितने भी कंपनीज के एक्सपेंसेस हो रहे हैं, चाहे इनडायरेक्ट है डायरेक्ट है, जिस मर्जी लेवल के हो, पेमेंट की स्लिप में ही वो जाते हैं। सैलरी पे हो रहा है, वेजेस पे हो रहा है, ट्रांसपोर्ट एक्सपेंस है, packaging, advertisement, marketing, any type of expense. ठीक है, और इसमें डेबिट साइड पहले से ही ऊपर होती है। और एक चीज़ का ध्यान रखना, हम जितनी भी एंट्रीज पास कर रहे हैं ये सभी डबल एंट्री सिस्टम में जा रहा है, सिंगल एंट्री सिस्टम में नहीं है। ये दो सिस्टम होते हैं ना हमारे पास, that is single entry system and double entry system. Market में सबसे ज़्यादा जो रन करता है that is double entry system. उसमें एरर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होते हैं as compare to single entry system. Single entry system practically भी है, बनाया किसके लिए? नॉन कॉमर्स स्टूडेंट्स के लिए, जिनको अकाउंट्स की ज़्यादा बेसिक नॉलेज नहीं है, लेकिन वो इस फील्ड में काम करना चाहते हैं या काम कर रहे हैं, तो वो सिंगल मोड में भी काम कर सकते हैं। बट एक चीज़ का ध्यान रखना, single mode sale, purchase and journal voucher में रन करता ही नहीं है। सिंगल मोड कभी नहीं आता वहाँ पे, वो सिर्फ आता है पेमेंट में, रिसीट में एंड कॉन्ट्रा वाउचर में, इन तीनों में आ सकता है, अदरवाइज नहीं आएगा। फिलहाल हम डबल एंट्री में ही सीखते हैं। तो मान लेते हैं मेरी कंपनी ने कोई इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किया है बाय कैश, बाय चेक, जो भी मोड था, तो एंट्री बनेगी electricity bill account debit to cash और बैंक, जो भी था। तो इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ पे पिक किया डेबिट साइड में, एक्सपेंस था मान लो एटीन हंड्रेड का, एंटर। एंड मेरी कंपनी ने बाय चेक, एसबीआई का चेक था, वो पे आउट किया है, तो यहाँ पे एसबीआई बैंक अकाउंट बनाया हुआ है मैंने ऑलरेडी, सेलेक्ट किया, एंटर किया और आपकी एंट्री पास हो जाएगी। जब आप एंटर करोगे यहाँ पे चेक का फॉर्मेट वो अपने आप दे देता है, ठीक है। तो हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, प्रैक्टिकली सारी चीज़ें बैकअप में रन कर रही हैं। एंड ज़रूरी नहीं है कि बैंक के थ्रू सिर्फ चेक का ही काम हो, बैंक के थ्रू बड़े सारे काम होते हैं, बड़े सारे स्टेप होते हैं। आप जब स्पेस बार प्रेस करोगे ना यहाँ पे रुक कर, आपको साइड में वो और ऑप्शन भी दे देगा कि आप कोई और चीज़ तो नहीं कर रहे हो चेक के अलावा। अगर आप शो मोर पे जाते हो और एंटर करते हो तो आपको और भी ऑप्शन दे देगा, क्योंकि आज की डेट में बड़े सारे तरीके चलते हैं। ई फंड ट्रांसफ़र चलता है, और निफ्टी, निफ्ट वगैरह तो पहले से ही चलती थी आपकी, आर टी जी एस वगैरह जो होती है हमारी वो पहले से ही चल रही थी। बाकी ए टी एम कार्ड दे देता है कोई, ए टी एम के थ्रू करवा रहे हैं, कार्ड के थ्रू करवा रहे हैं, चेक के थ्रू, इलेक्ट्रॉनिकली चेक भी जाता है, यहाँ से भी चेक जा सकता है, इलेक्ट्रॉनिकली होता है, बट उसके लिए परमिशन लेनी पड़ती है प्रॉपरली, फिर ही आप कर सकते हो। इलेक्ट्रॉनिकल चेक जाता है एक, वो भी होता है। ई फंड ट्रांसफ़र आपको पता ही होगा। और उसके बाद होता है, यहाँ पे भी आता है ई सी एस और इलेक्ट्रॉनिकल चेक, यहाँ पे वही दोनों ही चीज़ें हैं इसकी, ठीक है। कि आप सॉफ्टवेयर के अंदर से भेज रहे हो या आपके पास कोई अलग से आपने मशीन रखी हुई है, दो तरीकों से होता है, ठीक है। उसके बाद आता है इलेक्ट्रॉनिक D D P O, D D वगैरह कट कट कर हो जाता है ना, जो पोस्ट ऑफिस वगैरह में भी जाता है आपका। इसके अलावा अगर आपने कोई और ऑप्शन लिया हुआ है आप अदर्स में डाल सकते हो, जैसे यूपीआई के थ्रू कोई आपने क्यूआर स्कैनर वगैरह लगा रखा है। जब ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करवाए जाते हैं, अगर आपने कंपनी में अदर इक्विपमेंट्स भी साथ में अटैच करवाना है, जैसे प्रिंटर अटैच करवाना है इसमें, या फिर आपको क्यू आर कोड स्कैनर का बीच में ऐड करवाना, इंस्टॉल करवाना पड़ता है ना कंपनीज को, पर्सनल मैंने पहले ही बोला था आपको, पर्सनल वाला हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो वो इंस्टॉलेशन के टाइम पे वो पर्सन इंस्टॉल करके जाता है बीच में, पैकेज जब मिलता है ना वो इंस्टॉल कर जाता है बीच में। या फिर अगर आप ऑनलाइन खुद खरीद रहे हो तो ऑनलाइन आपको कमांड्स दे दी जाती है कि ये ये चीज़ें आप ऐसे इंस्टॉल कर सकते हो। पैकेज मिलता है, वो पूरा कॉम्बो मिलता है। जितने फीचर ऐड करवाओगे उतने चार्जेस बढ़ते जाएंगे। जैसे अगर मैंने लैपटॉप लिया, मैंने लैपटॉप एटीन थाउजेंड का लिया, मैंने बोला बीच में माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस डाल दो, चलो वो तो फ्री में मिलता है कंपनी की तरफ से। मैंने बोला बीच में आप एक काम करो टाइपिंग मास्टर डाल दो। टाइपिंग मास्टर ट्रायल वर्जन अलग होता है, पेड वाला अलग होता है, जो कि रन करता है पूरे साल तक, उसका भी लाइसेंस अपडेट होता है। तो टाइपिंग मास्टर 300, 1200 समथिंग का आता है, डिपेंड करता है कौन सा लेना आपने, तो उसके वो चार्जेस लेंगे मुझसे। अगर मैं एक्स्ट्रा कोई इंस्टॉल करवा रही हूँ, सेम वही चीज़ यहाँ पे भी आती है। तो फिलहाल ई फंड ट्रांसफ़र या फिर चेक, चेक के थ्रू कर लेते हैं, ठीक है। चेक के थ्रू मैंने अपना इलेक्ट्रॉनिकल सॉरी जो इलेक्ट्रिसिटी बिल था वो पे कर दिया। एंड नरेशन लिखनी है लिख सकते हो और उसको सेव कर देना है। आपका पेमेंट का काम यहाँ पे शुरू हो जाता है, ठीक है। So that's all for today guys. I hope आपको कोई भी डाउट वगैरह नहीं रहा होगा इन तीनों वाउचर्स में, purchase, payment and sale voucher को यूज़ करने में। बाकी के जो वाउचर्स हैं उनमें एंट्रीज पास कैसे करते हैं वो हम अपनी फर्दर्स वीडियोस में डिस्कस करेंगे। Have a good day, bye bye.